Hello students, welcome to my channel. I am your maths teacher. Today I am class tenth C B S E N C E R T book chapter pair of linear equations in two variables exercise three point four question one fourth part को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट सेकंड थर्ड हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं, आप प्रीवियस वीडियोस देख सकते हैं। ठीक है, solve the following pair of linear equations by the elimination method and substitution method. यहाँ पे आपको दो इक्वेशंस हैं, इन्हें आपको एलिमिनेशन एंड सब्स्टिट्यूशन मेथड से सॉल्व करना है। तो अभी ये इक्वेशन देखिए फ्रैक्शन फॉर्म्स में गिवन है, तो फ्रैक्शन फॉर्म में है तो सबसे पहले सॉल्व करने के लिए हमें इन्हें नॉर्मल फॉर्म में लाना होगा। ठीक है, सो कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पे देखिए x by two plus two y by three equals to minus one. क्या करेंगे आप, दोनों का एल सी एम ले लेंगे, टू थ्री ज़ा सिक्स आपका एल सी एम आएगा, टू इसको डिवाइड करेगा, then three times में थ्री एक्स को मल्टीप्लाई करेगा, थ्री एक्स प्लस थ्री इसको डिवाइड करेगा, सो टू टाइम्स में टू टू ज़ा four y equals to minus one है। ठीक है, अभी देखिए यहाँ पे वन एल सी एम लेकर के हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करा देंगे। सो वन इस कंप्लीट इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और सिक्स इस माइनस वन को मल्टीप्लाई करेगा तो माइनस सिक्स हो जाएगा। So this is your three x plus four y equals to minus six, equation number one. This is your equation number one. अभी देखिए सेकंड इक्वेशन जो ये आपकी गिवन है, x minus y by three equals to three. यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, एल सी एम ले लेंगे। एल सी एम ले लीजिए, कितना आएगा आपके पास थ्री, क्योंकि वन एंड थ्री का एल सी एम थ्री होता है। वन इस कंप्लीट थ्री को डिवाइड करेगा तो कंप्लीट थ्री बच जाएगा, जो इस x को मल्टीप्लाई करेगा तो this is your three x minus three, इसको जब डिवाइड करेगा तो वन टाइम्स में वन इस y को मल्टीप्लाई करेगा, so only this is y into यहाँ पे अनदर साइड पे थ्री है। अभी यहाँ पे हम वन एल सी एम लेकर के लेकर के क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कराएंगे। वन इस कंप्लीट इक्वेशन को मल्टीप्लाई करेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, थ्री इसको मल्टीप्लाई कर देगा। ठीक है, सो यहाँ पे देखिए इक्वेशन हो जाएगी three x minus y equals to three three ज़ा नाइन, इक्वेशन नंबर सेकेंड। ये आपकी इक्वेशन नंबर सेकेंड है। अभी हम इसे elimination method and substitution method से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, सो फर्स्टली हम सॉल्व करेंगे by elimination method. By elimination एलिमिनेशन मेथड, ठीक है, एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे देखिए थ्री एक्स और थ्री एक्स दोनों ही एक इक्वेशन में जो वेरिएबल x है यहाँ पे दोनों में ही ये जो x का कोफिशिएंट है वो सेम है, तो हम यहाँ पे किसी से नहीं मल्टीप्लाई करेंगे, डायरेक्ट इसको हम सॉल्व कर सकते हैं। बट अगर हमें y को यहाँ पे एलिमिनेट करना है तो इस इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई करने करना पड़ेगा, उसके आफ्टर हम y को एलिमिनेट करेंगे। बट क्या ज़रूरत है, ठीक है, हमें एग्जाम में कम टाइम मिलता है और हमें फास्ट सोल्यूशन करना होता है, ठीक है। सो हम कोई यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं कर रहे हैं, डायरेक्ट इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम यहाँ पे लिखेंगे from equation from equation one and two, first और सेकंड। सो यहाँ पे देखिए थ्री एक्स है plus four y equals to minus six, second equation is three x minus y equals to nine, ठीक है। इसे हम एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करेंगे। तो मैंने आपको पहले भी बताया है, इफ दोनों इक्वेशंस की अगर जिसको हमें एलिमिनेट करना है, जिस वेरिएबल को, उसके इक्वेशन प्लस प्लस होते हैं यानी कि सेम होते हैं, तो हम क्या करते हैं, साइन को चेंज कर देते हैं। तो देखिए हम इस इक्वेशन के कंप्लीट साइन को चेंज करेंगे। यहाँ पे ये पॉजिटिव थ्री एक्स है तो हम इसे नेगेटिव कर देंगे, ये नेगेटिव है तो इसे हम पॉजिटिव कर देंगे, ये पॉजिटिव था तो इसे हम नेगेटिव कर देंगे। अभी देखिए three x three x cancel हो गया हो गया ठीक है, एलिमिनेट हो गया। और यहाँ से फोर वाई और plus one y, this is your five y equals to में देखिए माइनस और माइनस दोनों क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, तो नाइन और सिक्स कितना होता है, फिफ्टीन होता है, ठीक है। बट साइन नेगेटिव है तो हम नेगेटिव ही ले लेंगे। और हमें यहाँ से y की वैल्यू चाहिए तो फाइव को इसके डिनोमिनेटर में सेंड कर देंगे फाइव। अभी डिवाइड हो जाएगा, five one five, five three ज़ा फिफ्टीन, थ्री टाइम्स में ये डिवाइड हो गया आपका। तो y equals to यहाँ से आपको कितना मिलेगा, माइनस थ्री, this is आपका यहाँ से ये y की वैल्यू आ गई, ठीक है। Y की वैल्यू को हम क्या करेंगे, इक्वेशन सेकंड और इक्वेशन वन कहीं भी आप पुट कर सकते हैं, तो हम सेकंड में पुट कर लेते हैं। Putting y equals to minus three in equation second, equation second put करिए। देखिए थ्री एक्स माइनस वाई यानी कि माइनस थ्री पुट करेंगे, इक्वल्स टू में है नाइन, ओके। माइनस माइनस यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा थ्री इक्वल्स टू में नाइन है। अभी इस थ्री को क्या करेंगे, अनदर साइड पे ट्रांसफॉर्म कर देंगे, तो थ्री एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा आपका नाइन माइनस थ्री।
तो three x equals to nine से थ्री सब्सट्रैक्ट करेंगे सिक्स, x की वैल्यू चाहिए तो सिक्स के डिनोमिनेटर में थ्री आएगा, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, x की वैल्यू यहाँ से टू आ जाएगी। ठीक है, अभी हमें इसे किस मेथड से सॉल्व करना है, बाय सब्सटीट्यूशन मेथड। ठीक है, इसको हमें सब्सटीट्यूशन मेथड से भी सॉल्व करना है, तो हम यहाँ पे इसे by substitution method by substitution method हम इसे सॉल्व करेंगे। सो सब्सटीट्यूशन मेथड आप जानते ही हैं कि हम किसी भी एक इक्वेशन की वैल्यू को फाइंड करेंगे और उसे अनदर इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो हम यहाँ पे देखिए, यहाँ पे y alone है तो हम इक्वेशन नंबर सेकंड से ही सॉल्व करेंगे। फ्रॉम इक्वेशन सेकंड सेकंड देखिए हम इस y को अनदर साइड पे ट्रांसफॉर्म कर देंगे, नाइन को इस साइड पे। So this is y equals to हो जाएगा आपका three x minus nine, three x minus nine, this is your equation number third. Okay, equation number third, y की वैल्यू को हम इक्वेशन नंबर वन में पुट कर देंगे। Now putting y equals to three x minus nine in equation one, equation one में पुट करिए x की वैल्यू। सो, यहाँ पे आपकी इक्वेशन है वन, थ्री x की रिप्लेस y की वैल्यू हम पुट करेंगे, राइट, y की वैल्यू को पुट करेंगे तो यहाँ पे थ्री एक्स रहेगा, sorry three x plus four, y के रिप्लेसमेंट पे पुट करेंगे कितना, थ्री एक्स माइनस नाइन, ठीक है, इक्वल्स टू में माइनस सिक्स। हाँ, यहाँ पे देखिए थ्री एक्स प्लस फोर अंदर मल्टीप्लाई करिए, फोर थ्री ज़ा twelve x minus thirty six, four nine ज़ा थर्टी सिक्स इक्वल्स टू में है आपका माइनस सिक्स। ठीक है, अभी देखिए वेरिएबल्स को हम कैलकुलेट कर लेते हैं। ट्वेल्व प्लस थ्री ये हो जाएगा fifteen x, thirty six another side पे माइनस सिक्स, यहाँ पे माइनस था तो ये पॉजिटिव हो जाएगा थर्टी सिक्स। ठीक है, fifteen x equals to subtract करिए thirty six minus six, this is your thirty. हमें यहाँ से x की वैल्यू चाहिए, so that implies x equals to thirty by fifteen हो जाएगा, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन टू ज़ा thirty, so x equals to two. यहाँ से x की वैल्यू आपके पास आ गई है टू। तो हम क्या करेंगे, x की वैल्यू को इक्वेशन नंबर थर्ड में पुट कर देंगे। Putting x equals to two in equation number third equation number third में पुट करिए। थर्ड क्या है आपके पास, y equals to three into x की value two minus nine. So y equals to three two six minus nine, subtract करिए तो y equals to, subtract करेंगे थ्री आएगा, साइन हम बिगर डिजिट लेते हैं तो माइनस, यानी कि y equals to minus three. यहाँ से हमको y की भी वैल्यू मिल गई। देखिए हम हमने elimination method, substitution method solve किया, दोनों से आंसर आपका सेम ही आया है, ठीक है। Hence the solution of the given equation given equation is x equals to two and y equals to minus three, ठीक है। ये आपका फाइनल आंसर है। आपको एग्जाम में सेम ऐसे ही लिखना है और कैलकुलेट करना है, ठीक है। I hope आपको exercise three point four question one का फोर्थ पार्ट बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है then you can comment in comment box, and अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं then please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशंस मिल सकें। मैं आने वाले टाइम में आपको complete N C E R T book so I mean complete N C E R T book solve कराऊंगा, ठीक है। Thank you.